भागलपुर जमालपुर रेल खंड के नाथनगर स्टेशन के समीप रेलवे ट्रैक के समीप ब्लास्ट होने से एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। मौके पर पहुंची आरपीएफ की टीम ने घायल को इलाज के लिए मायागंज अस्पताल पहुंचाया और मामले की छानबीन में जुट गई, जबकि इलाज के दौरान घायल की मौत हो गई। घटना के बाबत बताया जा रहा है कि भागलपुर जमालपुर रेल खंड के नाथनगर के स्टेशन के समीप रेलवे ट्रैक के किनारे सुबह सुबह एक व्यक्ति कूड़ा चुन रहा था और झाड़ी में बम ब्लास्ट हो गया, जिसकी चपेट में आने से व्यक्ति बुरी तरह जख्मी हो गया, जिसे इलाज के लिए मायागंज अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। अभी तक मृतक की पहचान नहीं हो पाई। हम आपको बता दें, कुछ दिन पहले भी नाथनगर रेलवे स्टेशन पर पटरी के बीचों बीच बम ब्लास्ट हुआ था, जिसकी जांच अभी तक पूरी नहीं हो सकी थी कि रेलवे पटरी के समीप फिर से ब्लास्ट हो गया, जिससे रेलवे सुरक्षा पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं।
अभी इसमें एक जब्त प्रदर्श जारी है। इसमें जो हम विस्फोट हुआ है उसमें एक व्यक्ति पहले उसे चोट लगी थी पैर में, जब वो इलाज के क्रम में मायागंज हॉस्पिटल पहुँचे तो वहाँ पे उनकी मृत्यु हुई है। तो मृत्यु का कारण वहाँ पे स्पष्ट हो जाएगा, लेकिन जो विस्फोट हुआ है उसकी एफएसएल से जांच की जा रही है। डॉग स्क्वाड की टीम से भी हम बुला के उसमें जांच कराए हैं, कहाँ पे लीड टू रिकवरी होता है, तो उसमें और बॉम्ब वाली टीम भी आके इसमें जांच कर रही है। अभी ट्रैक के साइड में मिला है, ट्रैक से थोड़ा कम से कम 10 फीट से 10 फीट के दूर एक जो रखा गया था, बैग में रखा हुआ बरामद हुआ है। उसके ये अभी कह कहा नहीं जा सकता है कि वो ट्रेन को ट्रेन गतिविधियों को बाधित करने के लिए उसको रखा गया था, तो उस बिंदु पे जांच चल रही है अभी। अब पिछली घटना से क्या ये लिंक है, ये हम इसमें जांच कर रहे हैं। पिछली घटना में और भी कुछ उसमें मैसेज सर्कुलेट हुए थे, वहाँ पे किसी पार्टी की तरफ से मैसेज आए थे, इसमें अभी तक ऐसा कोई मैसेज बरामद नहीं हुआ है।
भागलपुर के इसाकचक थाना क्षेत्र के भीकनपुर मोती मिश्रा लेन में देर शाम बदमाशों ने बाइक सवार वरुण झा को गोली मार दी। गंभीर रूप से घायल वरुण झा को परिजनों और स्थानीय लोगों की सहायता से आनन फानन में मायागंज अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी हालत डॉक्टरों ने चिंताजनक बताई है। गंभीर रूप से जख्मी वरुण कुमार झा सदर अस्पताल में संचालित नशा मुक्ति केंद्र का कर्मचारी है। उनका मूल पदस्थापना कुष्ठ निवारण विभाग में है, जहां वे चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी हैं। वे मूल रूप से सजौर थाना क्षेत्र के रामपुर डीह गांव के रहने वाले हैं और सदर अस्पताल में कर्मचारी क्वार्टर में फिलहाल परिजनों के साथ रहते हैं। वारदात में वरुण झा के साथ उसकी बाइक पर पीछे बैठे पारिवारिक मित्र मोती मिश्रा निवासी प्राइवेट शिक्षक शंभू शरण मिश्रा बाल बाल बच गए। आशंका जताई जा रही है कि शंभू शरण के जमीन के विवाद को लेकर घटना घटी है। बदमाश शंभू शरण को मारने आए थे और धोखे में उनके दोस्त वरुण को गोली मार दी। जख्मी वरुण झा ने अज्ञात बदमाशों के खिलाफ इसाकचक थाने में केस दर्ज कराया है।
Bhagalpur के बाथ थाना क्षेत्र के नाबालिग लड़की को जबरन शादी के लिए अपहरण करने और दुष्कर्म मामले में आरोपी के मां और पिता को पॉक्सो कोर्ट ने दोषी ठहराते हुए 10-10 वर्ष की सश्रम कठोर कारावास और दोनों को 10-10 हजार रुपये आर्थिक दंड की सजा सुनाई और आर्थिक दंड नहीं दिए जाने पर तीन माह की अतिरिक्त सजा दोनों को काटनी पड़ेगी। घटना के बाबत 2016 में नाबालिग के अपहरण और दुष्कर्म मामले को लेकर बाथ थाना में मामला दर्ज कराया गया था। नाबालिग लड़की को दिल्ली ले जाने में आरोपी के माता पिता का भी हाथ था। साथ ही इनके माता पिता ने नाबालिग लड़की को धमकी भी दी थी कि तुम मेरे बेटे से शादी करो, नहीं तो तुम्हें मार देंगे। इसी केस के तहत आरोपी के पिता सुभाष मंडल और माता सुजाता देवी को 10-10 वर्ष की कठोर कारावास की सजा सुनाई। आरोपी के माता पिता को सब कुछ मालूम होते हुए अपने बेटे को गलत करने में सहयोग करने के लिए यह सजा सुनाई गई है। आरोपी लड़के का केस किशोर न्याय बोर्ड के तहत चल रहा है। पीड़ित को तीन लाख रुपए मुआवजा भी दिया जा रहा है।
टाइप की धमकी देके उसको रखा गया। आज इसमें एक्यूज के माता पिता एक्यूज के माता पिता एक सुभाष मंडल एवं संगीता देवी को दस दस वर्ष का कठोर कारावास की सजा हुई, जो पॉक्सो की धारा सत्रह में हुई।
बांका ढाका मोड़ मार्ग पर जोगडिया के समीप ऑटो और कार के बीच भीषण टक्कर में ऑटो के परकच्छे उड़ गए, जिसमें सवार एक छात्रा सहित पाँच लोग गंभीर रूप से जख्मी हो गए। घायलों को गंभीर स्थिति में बांका के सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां से तीन घायलों को बेहतर इलाज के लिए भागलपुर के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल रेफर कर दिया गया, जहां इलाज के दौरान तीन घायलों की मौत हो गई। मरने वालों में नम्रता यादव, आदिल रसीद, जबकि एक मृतक का शव लेकर उसके परिजन आनन फानन में निकल गए। वहीं अब दोनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। जगदीशपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत बालू माफिया का खेल नए नए तरीके से जारी है। कभी डरा धमका कर बालू की खुदाई कर ले जाया जाता है तो कभी कहीं पर डंपिंग कर अपने मन मुताबिक उसका दाम वसूला जाता है। प्रशासन की सख्ती के बाद बालू माफिया डंपिंग को लेकर नए नए खेल खेल रही है, जबकि रेलवे की जमीन पर बालू का डंपिंग किया जा रहा है। जोड़ी नदी के पास आप देख सकते हैं किस तरह बालू की डंपिंग की गई है और यहाँ पर मन मुताबिक दाम पर बालू की कीमत तय की जाती है। निजी खेत में डंपिंग करने पर उसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। इसी भय से बालू माफिया ने जगदीशपुर प्रखंड में नए तरीके से खेल स्टार्ट किया है और पुरैनी के जोड़ी नदी के समीप रेलवे की जमीन पर बालू की डंपिंग की जा रही है। रेलवे प्रशासन बालू माफिया के खेल से किस तरह अपने जमीन को मुक्त करवाने में समर्थ हो पाती है, यह तो देखने वाली बात होगी। बहरहाल जगदीशपुर पुलिस प्रशासन के आंख के नीचे के कारनामे देखकर आप भी सहज अंदाज लगा सकते हैं कि किसके संरक्षण में यहाँ पर डंपिंग होती है।
बारह दिसंबर को सुल्तानगंज प्रखंड में पंचायत चुनाव होना है। शांतिपूर्ण और भयमुक्त पंचायत चुनाव संपन्न कराने को लेकर गुरुवार को सुल्तानगंज थाना पुलिस के द्वारा कई पंचायतों में फ्लैग मार्च निकाला गया। Law and order DSP doctor Gaurav Kumar के नेतृत्व में फ्लैग मार्च निकाला गया। फ्लैग मार्च लखपुर, नवादा, मिरहट्टी सहित कई पंचायतों में किया गया। इस दौरान कई राहगीरों से पुलिस ने पूछताछ भी की। थानाध्यक्ष लाल बहादुर ने बताया कि 12 दिसंबर को शांतिपूर्ण और भयमुक्त होकर मतदाता मतदान केंद्र पर जाकर मतदान करेंगे। किसी भी प्रकार की दिक्कत या बाधा हो तो उसकी सूचना तुरंत पुलिस को दे। इस मौके पर सुल्तानगंज थाने में पदस्थापित एसआई अशोक सिंह, प्रताप सिंह, रमाशंकर प्रसाद, उमाशंकर सिंह, एएसआई दीनानाथ राय सहित भारी संख्या में पुलिस बल मौजूद थे।